नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन bansal, vastu कंसल्टेंट। आज का जो विषय है वो बड़ा ही महत्वपूर्ण विषय है। मेट्रो सिटीज़ में आजकल पुरानी building को तोड़ के स्टील पार्किंग के साथ चार floor बनाते हैं। आप भी अपनी building को तोड़ के नीचे पार्किंग और ऊपर चार floor बना रहे हैं, तो आज मैं इसके बारे में जानकारी देना चाहूँगा। आपका plot South facing है, यानी जो building आपकी है वो South facing है और बैक साइड यानी नॉर्थ में आपकी सर्विस लेन लगती है। तो ऐसे में आपको स्टिल्ट पार्किंग के साथ आपको सेटअप कैसे करना चाहिए, मैं वीडियो के अंत में आपको इस सेटअप में एक स्पेशल पॉइंट आपको वीडियो के अंत में जरूर बताऊंगा। आप मेरी वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। आप जो building तोड़ के बनाने जा रहे हैं उसमें स्टिल्ट पार्किंग आप नीचे बना रहे हैं तो हमेशा ही दो गेट लगाए जाते हैं। आपने vastushastra के अनुसार दो गेट कहाँ कहाँ लगाने हैं। पहला गेट आपने साउथ ईस्ट में लगाना है और दूसरा गेट आपने साउथ सेंटर में लगाना है। जो आपका साउथ वेस्ट का भाग बनता है यहाँ पर आपने कोई भी गेट नहीं लगाना है, यहाँ पर सॉलिड दीवार लगा के इसे बंद करना है। इलेक्ट्रिक मीटर आपने कहाँ लगाना है? इलेक्ट्रिक मीटर आपने अपने plot के साउथ ईस्ट के भाग में ईस्ट की दीवार के साथ लगवाना है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा आप अपने यहाँ पर पानी के अंडरग्राउंड टैंक कहाँ बनाएं। पानी के अंडरग्राउंड टैंक आप ईस्ट सेंटर से ईस्ट नॉर्थ ईस्ट के भाग तक आपको वाटर टैंक, क्योंकि हर एक floor के अलग-अलग वाटर टैंक बनाए जाते हैं, वो वाटर टैंक आपने यहाँ पर बनाने हैं। क्योंकि आप चार मंजिल बना रहे हैं तो आपके चार वाटर टैंक बन जाएंगे। और इनके जो ढक्कन लगाने हैं वो ढक्कन आपने इस तरीके से लगाने हैं, जब आप गाड़ी अंदर पार्क करें तो ढक्कन के ऊपर गाड़ी का पहिया ना आए। इसी के साथ एक बात और ध्यान रखनी है, जब आप वाटर टैंक आप पार्किंग एरिया में बनाएंगे तो वाटर टैंक का जो फर्श का लेवल है वो आपके पार्किंग के फर्श के लेवल के बराबर ही होना चाहिए। अब मैं आपको बताना चाहूँगा पानी की बोरिंग आपने कहाँ करनी है, क्योंकि building बनाने के लिए पानी की रिक्वायरमेंट पड़ती है और उसके लिए बोरिंग की जाती है। आपको पानी की बोरिंग कहाँ करनी है? पानी की बोरिंग आपने नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट के भाग में यहाँ पर पानी की बोरिंग करनी है और हार्वेस्टिंग टैंक जो बनाना है वो भी आपका नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट के भाग में हार्वेस्टिंग टैंक बन जाएगा। स्टेयर्स और लिफ्ट आपने कहाँ बनानी है? स्टेयर्स और लिफ्ट आपने अपने plot के वेस्ट के भाग में बनानी है। इसमें ध्यान रखना है जब आप स्टेयर्स और लिफ्ट बनाएं तो स्टेयर्स आपकी क्लॉकवाइज होनी चाहिए। और इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, आपके यहाँ जो पार्किंग का एरिया है उसमें फर्श की ढलान जो करनी है वो ढलान आपने साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर आपने फर्श की ढलान करनी है और ऐसे ही साउथ से नॉर्थ ईस्ट की ओर और वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर। आप अपनी building बना चुके हैं और आपके जो स्ट्रीट पार्किंग का एरिया उसमें आधे का फर्श की ढलान आपकी फ्रंट की ओर यानी साउथ की ओर है और आधे की ढलान आपकी नॉर्थ की ओर है। आपके यहाँ परेशानी चल रही है, आपका व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, स्वास्थ्य से संबंधित दिक्कत आ रही है, तो मैं आपको एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, आप अपने जो फर्श की ढलान जो आपकी साउथ की ओर आई हुई है इसको आप नॉर्थ की ओर करेंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ जो भी परेशानी चल रही है उस परेशानी से आपको राहत मिल जाएगी, आपकी जो समस्याएं हैं उन समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा। ऐसा vastushastra भी कहता है और मेरा अपना अनुभव भी कहता है कि ढलान साउथ से नॉर्थ की ओर और साउथ वेस्ट से नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट की ओर करने से उस घर में रहने वाला परिवार हमेशा खुशहाल हो जाता है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, स्टिल्ट पार्किंग में एक टॉयलेट भी बनाई जाती है। वो टॉयलेट आपने कहाँ बनानी है? वो टॉयलेट आपने स्टेयर्स और लिफ्ट के बैक साइड में, यहाँ पर भी आप टॉयलेट बना सकते हैं और आप नॉर्थ वेस्ट कोने में भी आप टॉयलेट बना सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना है, जब टॉयलेट आप नॉर्थ वेस्ट में या स्टेयर्स और लिफ्ट के साथ टॉयलेट बनाते हैं तो यहाँ का फर्श का लेवल जो आपकी पार्किंग का फर्श का लेवल है उसके बराबर होना चाहिए, ना तो नीचा होना चाहिए और ना ही ऊंचा होना चाहिए। इस बात का आपको ध्यान रखना है। और टॉयलेट शीट जो लगाएंगे उसका जो फेस होगा या तो साउथ की ओर फेस होना चाहिए या नॉर्थ की ओर फेस होना चाहिए। अब मैं आपको खास बात बताने जा रहा हूँ। आपने अपने यहाँ पर, क्योंकि आपका plot South facing है और आप साउथ में दो मेन गेट लगा रहे हैं, ऐसे ही मेन गेट आपने नॉर्थ में एक गेट नॉर्थ ईस्ट की ओर और एक गेट आपने नॉर्थ सेंटर में लगाना है। और जब आप ये गेट नॉर्थ में लगाएं तो गेट की जो चौड़ाई है वो हमारे जो साउथ के गेट है, मान लीजिए आपने साउथ में 10 फीट का गेट लगाया है तो नॉर्थ में जो गेट होना चाहिए वो गेट 10 फुट प्लस होना ही चाहिए। और ध्यान रखना है साउथ के गेट आपके बंद वाले होने चाहिए और नॉर्थ साइड के जो गेट है वो आपके जाली वाले होने चाहिए। साउथ के भाग से घर के अंदर हवा कम आए और नॉर्थ के भाग से घर के अंदर हवा ज़्यादा आए। आप अपनी building बनाते समय इन बातों का ध्यान रखते हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आपकी building बिना किसी परेशानी के, बिना किसी तकलीफ़ के पूरी हो जाएगी।
building बनाते समय आपने कहीं से कोई कर्ज भी लिया है तो वो कर्ज भी आपका जल्दी करके उतर जाएगा। आपने इस प्रकार से अपने यहाँ सेटिंग ज़रूर करनी है। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को आप अपने सर्कल में शेयर ज़रूर कीजिए। मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं कहूँगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं, क्योंकि मेरी आने वाली हर वीडियो में कुछ ना कुछ नया बदलाव जरूर मिलता है। वो बदलाव मेरा अपना अनुभव भी है और vastushastra के नियमानुसार भी है। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।